जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग हिमेटोलॉजी से थोड़ा हट करके एक भाई लोग बहुत लोग कमेंट कर रहे थे किडनी स्टोन के बारे में बताने के लिए। तो किडनी स्टोन <clears throat> आज हम हम जानते हैं कि बहुत डिटेल हर चीज़ बताते हैं। तो किडनी स्टोन के बारे में हम लोग जानेंगे कि किडनी स्टोन क्या होता है, <clears throat> कैसे हमारे शरीर में किडनी स्टोन बनता है, कहाँ कहाँ पर वो बनता है। और किडनी स्टोन ही नहीं, वो यूरेटर के पूरे रास्ते में, यूरिनरी ब्लैडर पेशाब की थैली में बनता है। कैसे बनता है, कौन सा ऐसा सब्सटेंस है, पदार्थ है, केमिकल्स हैं, रसायन पदार्थ है जिससे ये मिल के बनता है। <coughs> क्या चीज़ में जो हम खाते हैं उस शरीर में क्या चीज़ ना खाएं कि हमारा किडनी स्टोन ठीक ठाक रहे, ये सब बताएंगे, उपाय बताएंगे, कौन सी जांच की जाती है। और ट्रीटमेंट तो हम स्पेशलिस्ट नहीं हैं, ट्रीटमेंट भी बता देंगे मोटा मोटी ये चीज़ आप स्पेशलिस्ट से जान करके जा करके कंसल्ट करिएगा, ठीक है। तो हम लोग स्टोन के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले किडनी स्टोन यानी पथरी, अपनी भाषा में बोलते हैं पथरी हो गया। पथरी का मतलब क्या, पत्थर आ गया। हम मिट्टी खाए थे, पत्थर खाए थे कि पथरी आ गया? जी नहीं। कोई कहता पत्थर खाए तो पथरी हो जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पत्थर खाने से तो पथरी होगा कि नहीं हम नहीं जानते हैं। चूना ज़्यादा लीजिएगा, कैल्शियम, उससे पथरी हो जाएगा। हम सब डिटेल आगे बताएंगे, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं स्टोन की। तो स्टोन का दूसरा नाम Calculi या स्टोन कहते हैं, ठीक है। अब kidney stone, kidney stone, kidney stones या Calculi, स्टोन्स को ही Calculi कहते हैं, ठीक है, पथरी। या इसी को किडनी का दूसरा नाम रेनल होता है, तो Renal Calculi, Calculi या यूरिनरी का ये सिस्टम, यूरिनरी सिस्टम, मूत्रजनन तंत्र का ये Calculi होता है, इसलिए यूरिनरी Calculi भी कहीं कहीं लिखा मिल जाएगा। और कहीं कहीं पर Nephrolithiasis लिखा रहेगा। नेफ्र मीन्स क्या होता है, किडनी। नेफ्र मीन्स क्या होता है, किडनी। लिथियासिस मीन्स स्टोन का बनना। जहाँ भी लिथियासिस रहेगा, जैसे कोलेलिथियासिस यानी कि जीबी में, गॉल ब्लैडर, पित्त की थैली में बनना, उसको क्या कहते हैं, कोलेलिथियासिस। उसी तरह यहाँ पर किडनी में बन रहा है तो Nephrolithiasis कहते हैं, या उसी का दूसरा नाम Urolithiasis कह लीजिए, या आप अपनी भाषा में कह लीजिए हमारे किडनी में स्टोन हो गया है, पथरी हो गया है, या Calculi हो गया है। कोई बोले नहीं किडनी स्टोन नहीं है, Renal Calculi हो गया, वही बात है। बोलेगा यूरिनरी Calculi, वही बात है। सबको बोल देगा कि नहीं डॉक्टर साहब लिख देंगे प्रिस्क्रिप्शन पे, पुर्जा पर लिखा रहेगा Nephrolithiasis, इसका मतलब nephro means kidney, lithiasis means stone का बनना, फॉर्मेशन ऑफ स्टोन, यानी स्टोन उसके किडनी में या किडनी वाले रास्ते में, पेशाब वाले रास्ते में बन गया है। या फिर Urolithiasis यानी यूरिन वाले रास्ते में स्टोन का बनने की विधि को हम लोग कहते हैं Urolithiasis, ठीक है। तो स्टोन या Calculi क्या है? These are small, ये स्मॉल बहुत छोटे छोटे होते हैं, हार्ड डिपॉजिट, डिपॉजिट मीन्स बैठना, हार्ड ऑफ केमिकल सब्सटेंसेज, रासायनिक पदार्थों का ये जमावट है, छोटे छोटे टुकड़ों में बना रहता है, इसी को हम लोग कहते हैं स्टोन। फिर कहेगा कि ये तो हार्ड होता है, जी अंदर रहेगा तो ये सॉफ्ट रहेगा, हार्ड रहेगा लेकिन सॉफ्ट मतलब अगर अगर ये बाहर आ जाए एकदम पत्थर जैसा हो जाएगा, ठीक है। These substances are mainly composed of mineral salts and acid base salts. ये जो सब्सटेंसेज, जो पदार्थ जिस स्टोन जिससे मिलके बना रहता है, वो पदार्थ मिनरल सॉल्ट्स, मैग्नीज हुआ, जिंक हुआ, ये सब मिनरल जो सॉल्ट है, कैल्शियम हुआ, आयरन हुआ, ये सब जो मिनरल सॉल्ट होते हैं और या एसिड बेस्ड साल्ट, उसी को हम लोग कहते हैं, उससे बनता है क्रिस्टल। क्रिस्टल जो होता है वो अघुलनशील होता है वाटर में, जल में जल्दी घुलता नहीं है, बहुत सारा एसिड में घुल जाता है, एच सी एल में जो पेट से निकलता है, स्टमक से निकलता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हाईली कंसंट्रेटेड रहता है, उसमें वो घुल जाता है बहुत सारा क्रिस्टल। लेकिन जो ये क्रिस्टल्स होते हैं ये अघुलनशील होते हैं और ये क्या होता है, रसायन होते हैं, एक केमिकल कंपाउंड है, केमिकल पदार्थ है, और इसी क्रिस्टल से क्या बनता है, स्टोन बनता है, पथरी बनता है। इनसॉल्युबल इन वाटर, अघुलनशील होते हैं ये पानी में। क्रिस्टल्स जो होते हैं, कौन कौन से क्रिस्टल जो स्टोन बनाते हैं, जिसमें कैल्शियम वाले जो क्रिस्टल होंगे, जिसमें कैल्शियम पाया जाएगा, चूना पाया जाएगा, उसमें मेनली ये है calcium oxalate, calcium phosphates, calcium carbonates. Calcium oxalate, calcium phosphate, सबसे ज़्यादा कैल्शियम ऑक्सलेट से स्टोन हमारे शरीर में बनता है। और भी क्रिस्टल होते हैं, uric acid crystal, uric acid <clears throat> crystal जो होते हैं, जो <clears throat> वो भी स्टोन बनाते हैं। एमॉर्फस फॉस्फेट्स क्रिस्टल, ये भी चमकीला पदार्थ होगा, केमिकल, जैसे अगर ऑक्सलेट की बात करें तो इन्वेलप शेप का रहता है ये, ऐसे जब इसकी माइक्रोस्कोपी की जाती है तो इन्वेलप शेप का लिफाफे के आकार का पाया जाएगा, जब न हम लोग को नग्न आंखों से नहीं दिखेगा, ठीक है। उसके बाद और भी क्रिस्टल्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल जो फैट से बनते हैं, यूरिक एसिड प्रोटीन से, बहुत ज़्यादा प्रोटीन जो आदमी खाता है, रेड मीट खाता हो, प्रोटीन बहुत ज़्यादा हाईटेक लेता हो, रेड मीट, चिकन मीट, ये सब, अंडा, दाल बहुत ज़्यादा खाता हो, उसमें प्रोटीन ज़्यादा पाया जाता है। जो प्रोटीन का लास्ट प्रोडक्ट, लास्ट नहीं, उसका प्रोडक्ट होता है यूरिक एसिड। यूरिक एसिड जो होता है, अगर वो ज़्यादा हाईटेक में लेने लगे तो यूरिन में अगर जमा होने लगे तो एक तो ज्वाइंट पेन भी हो जाएगा और स्टोन भी हो सकता है, पथरी भी किडनी वाले रास्ते में हो सकता है। एमॉर्फस फॉस्फेट्स भी एक तरह से ये फॉस्फेट एल्कलाइन यूरिन में पाया जाता है, क्षारीय यूरिन में पाया जाता है। ये सब जितने हैं ये लगभग लगभग ये इसको छोड़ के ये सब एसिडिक यूरिन में पाए जाएंगे। कोलेस्ट्रॉल जो फैट आप बहुत ज़्यादा खा रहे हैं और वो पच नहीं रहा है तो वो भी स्टोन बना सकता है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल बन जाएंगे।
या सिस्टीन। तो सिस्टीन बहुत रेयर पाया जाता है, एक परसेंट के लगभग, आगे हम बता रहे हैं कि क्या। तो स्टोन में जो सब्सटेंसेस, जो पदार्थ पाए जाते हैं वो यही सब लगभग लगभग एक मोटा मोटी हम बता दिए, यही मेनली यही पाए जाते हैं, calcium, uric acid, amorphous phosphates, cholesterol और सिस्टीन, ठीक है, और अमोनियम भी पाए जाते हैं। अब हम लोग बात करते हैं ये इसी क्रिस्टल से क्या बनता है, स्टोन, पथरी। अब थोड़ा सा किडनी को समझना होगा, ठीक है। तो हम लोग फिगर एक बनाते हैं, ये है किडनी, किडनी है ये राइट किडनी और ये लेफ्ट किडनी, ठीक है, ठीक है। ये जो है ये है right kidney, R I G S T, right kidney, और ये है एल टी शॉर्ट में लेफ्ट कर देते हैं, लेफ्ट किडनी। ये है मूत्रवाहिनी <clears throat> राइट यूरेटर जिसमें अभी हम बता रहे हैं, और ये है लेफ्ट यूरेटर, एल टी मतलब लेफ्ट, एल ई एफ टी, और ये है यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर। जब रेनल ट्यूब्यूल से, रेनल सॉरी रेनल वेन से आती है ब्लड और उससे छन करके क्या बनता है, ब्लड से क्या बनता है, यूरिन बनता है। जब यूरिन बनता है तो किडनी में बनता है, और किडनी में बन करके ये किडनी में बनेगा और ये क्या होगा, थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं इसको, ये जो किडनी में बनेगा ये बीन शेप का होता है, 12 सेंटीमीटर, 10 से 12 सेंटीमीटर लंबाई होती है, और एक में लगभग लगभग एक मिलियन नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं। उसी नेफ्रॉन्स में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है और उसी के द्वारा ब्लड छन करके यूरिन बनता है। अब देखिए ध्यान से देखिए, इसी यूरिन में यहाँ पर पिरामिड्स होंगे बहुत सारे, और इसी में आपको डिपॉजिट होने लगेंगे क्रिस्टल। आप पानी जब कम पीजिएगा या आ, बहुत सारा आपका मेटाबॉलिज्म सही नहीं होगा, आप सही समय से खाना नहीं खाइएगा, पानी बहुत कम पीजिएगा, ऐसा खाना खाइएगा जिसमें ये सब क्रिस्टल पाए जाते हो, जैसे पालक हो, आ, बादाम हो, रेड मीट हो, चिकन हो, ये सब जो टमाटर हो, आलू का छिलका हो, आलू हो, सेब का छिलका हो, बादाम का छिलका हो, ये सब में क्या पाया जाता है, या फैट बहुत ज़्यादा आप लेते हैं, ये क्रिस्टल बनाने क्या उसमें क्षमता होती है, ये क्रिस्टल बनाते हैं। और जब ये बनाते हैं और आप पानी कम पी रहे हैं तो पानी जब पीते हैं आप तो वो ब्लड में मिक्स होता है, ब्लड में मिक्स होकर के वो जाता है किडनी के पास, किडनी के पास फिल्ट्रेशन के लिए। फिल्ट्रेशन जब होगा जहाँ पर, वहीं पर तो स्टोन बनने का चांस ज़्यादा होगा, क्योंकि छनने छनने जा रहा है। अब अब क्या होगा, छन करके बहुत छोटे छोटे मॉलिक्यूल जो उसके पोर को, छिद्र को पार करके और किडनी में आ जाते हैं और इसके टिश्यू को डैमेज करने लगेंगे। जब डैमेज करने लगेंगे तो यहीं पर क्रिस्टल कहीं पर जमने लगेगा और बहुत सारा क्या बना देगा, स्टोन बना देगा। क्या बना देगा, किडनी में स्टोन। यही स्टोन अगर मान लीजिए यहाँ पर बन रहा था, ऐसा क्लियर होता नहीं है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। मान लीजिए यहाँ पर स्टोन बन गया, ठीक है, और ये खसक करके यहाँ पर आ गया, ठीक है। ये स्टोन अगर किडनी में है, इस वाले एरिया में, नीचे वाले एरिया में है, इस वाले एरिया में, <clears throat> या काइलिक्स इसको कहते हैं, इसको पेल्विस रीजन कहते हैं। ये पेल्विस रीजन है, ये जहाँ पर यूरेटर खुल रहा है, किडनी में यूरिन बनता है, यूरिन बन करके यूरेटर होते हुए, मूत्रवाहिनी होते हुए यूरिनरी ब्लैडर, पेशाब की थैली में आता है, मूत्राशय में, और यहाँ से ये निकल करके बाहर आ जाता है, ठीक है। ये यूरेटर के द्वारा, सॉरी यूरेथ्रा के द्वारा, ये यूरेथ्रा है। तो यूरेथ्रा, यूरिनरी ब्लैडर, यूरेटर और किडनी, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, यूरेनरी, यूरेनरी ट्रैक्ट, यानी कि यूरिन का रास्ता किडनी से यूरेथ्रा तक, ठीक है। किडनी, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर, यानी दोनों किडनी में यूरिन बनेगा। और यहाँ से अब बताइए, यहीं पर कहीं पर स्टोन हो जाए, इस एरिया में अगर किडनी में स्टोन हो जाए, इस किडनी में स्टोन हो जाए यहीं पर, तो नॉर्मल रहेगा, दर्द बहुत दिन बाद आएगा। धीरे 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 ये जो क्रिस्टल्स हैं, जो कैल्शियम ऑक्सलेट्स हैं, बहुत सारे जो केमिकल्स, ये एक डिपॉजिट हुआ उसके ऊपर जमते गया, जमते गया, और धीरे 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 स्टोन बनते गया, दो चार दस बारह या एक ही बहुत सारा बड़ा साइज में बनता गया, बनता गया। और ये जब अब क्या करेगी किडनी, इसको रिफ्लेक्शन अंदर बाहर करना चाहेगी, और जैसे इस नली को ये क्रॉस करना चाहेगा, यहाँ आना आएगा, क्या हो जाएगा, यहाँ जाम हो जाएगा, ब्लॉकेज हो जाएगा। जब ब्लॉकेज हो जाएगा, अगर बड़ा बन गया तो, तो क्या होगा, किडनी डैमेज होने का चांस ज़्यादा रहेगा, किडनी डैमेज हो सकता है। अगर छोटा छोटा हो, हो रहा है और यहाँ आकर के कहीं ब्लॉक कर दिया, छोटा है तब तो आराम से यूरिन हल्का हल्का रिस रिस के आएगा यूरिनरी ब्लैडर में, थोड़ा थोड़ा पेशाब होगा। लेकिन अगर बड़ा ब्लॉकेज ये हो गया तो पेन बहुत तेज होगा, बहुत तेज पेन होगा, वोमिटिंग होगी, इस नजिया जी मचलेगा, ये सब आगे हम कारण बताएंगे। तो ये हमारे कारण बताने का था कि स्टोन अगर किडनी में है, इस रीजन में है, या यूरेटर में है, या यूरिनरी ब्लैडर में है, या यूरेथ्रा वाले यहाँ पर ब्लॉकेज कर दिया, जहाँ से पेशाब का मार्ग है यहाँ से निकल रहा है, स्टोन कहीं पर भी हो सकता है। इसीलिए कहा जाता है यूरिनरी ट्रैक्ट स्टोन, ठीक है। यूरिनरी स्टोन, यूरिनरी के किसी भी रास्ते में अगर स्टोन धीरे धीरे डिपॉजिट होने लगे, ज़्यादा डिपॉजिट होता है कहाँ पर, किडनी में ही डिपॉजिट होता है, नीचे वाले एरिया में डिपॉजिट होता है। क्या चीज़ डिपॉजिट होता है, कौन सा केमिकल, कैल्शियम ऑक्सलेट, जो कि पालक में, बादाम में, सोयाबीन में, रेड मीट में, ये सब में बहुत सारे क्रिस्टल पाए जाते हैं। सिस्टीन जमा होने लगता है, कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम फॉस्फेट्स, ये सब जमा होने लगते हैं। और जब यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर ब्लॉकेज हो गया, अब यूरिन बना, ब्लड से यूरिन पानी छना और छन करके यूरिन बना और ये आया और यहाँ नीचे जाएगा ही नहीं जब यूरिन, तो दर्द बहुत तेज होगा। दर्द कहाँ पर ज़्यादा होगा, पीछे के तरफ होता है, किडनी पीछे की तरफ होगा, रिब्स जो होता है ना उसके यहाँ पर साइड में पीछे की तरफ होगा, साइड में होगा, हो सकता है नीचे की तरफ, मतलब जिसने ग्रोइन एरिया में, ग्रोइन एरिया में भी दर्द ये चला जाता है, ठीक है। तो एक हम बता दिए स्टोन के बारे में कि पथरी के बारे में क्या क्या चीज़ का होता है। अब सब्सटेंस पदार्थ हम बता दिए। अब हम लोग बात करेंगे कि कितने प्रकार के किडनी स्टोन होते हैं, टाइप्स ऑफ स्टोन। हम यहाँ पर किडनी स्टोन्स की बात कर रहे हैं, जीबी स्टोन्स भी ऐसे ही होता है, ठीक है। किडनी स्टोन्स अगर चार से छः एम एम है तो लगभग लगभग वो अपने आप पानी बहुत ज़्यादा पीजिएगा तो बाहर निकल जाता है। अगर चार एम एम मतलब छोटा है, माने एक सेंटीमीटर में दस एम एम होता है, एक सेंटीमीटर में कितना होता है, दस एम एम होता है। तो अगर दस एम एम है तो वो दस एम एम से चार है, तीन है, तो वो आराम से पानी बहुत पीजिएगा, जब छनेगा तो ये पानी का ही तो मूत्र का ही रास्ता है, ऐसे करके यहाँ इकट्ठा होकर के बाहर आ सकता है। लेकिन अगर बड़ा साइज है तो फिर आपको ट्रीटमेंट करना। टाइप्स ऑफ स्टोन, स्टोन की टाइप अगर सबसे ज़्यादा यूरिन में <coughs> सॉरी स्टोन पाया जाता है तो वो होता है कैल्शियम ऑक्सलेट, जो कि इन्वेलप शेप का होता है, ऐसे इन्वेलप शेप का पाया जाता है ऐसे। ये क्रिस्टल्स होता है, कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल होता है जो पानी में अघुलनशील अघुलनशील होता है। माइक्रोस्कोपी कीजिएगा तो इन्वेलप शेप का दिखाई देगा और बहुत चमकीला होता है, ठीक है। और ये सबसे ज़्यादा 80 परसेंट के लगभग 80 परसेंट क्या पाया जाता है, यही पाया जाता है स्टोन में। अच्छा, कोई पूछ दे पूरे पॉपुलेशन का विश्व में लगभग लगभग बारह परसेंट आदमी स्टोन से ग्रसित है, पथरी से ग्रसित है, खान पान गड़बड़ है तो इसीलिए ग्रसित है। कैल्शियम ऑक्सलेट ये 80 परसेंट के लगभग पाया जाता है, ठीक है। कैल्शियम ऑक्सलेट ये क्या चीज़ में पाया जाता है, इसका सोर्स क्या है, क्या चीज़ हम अवॉइड करना है, बचाव करना है, क्या चीज़ में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, स्पाइनच, स्पाइनच पालक में, रेड मीट में, सोयाबीन में, चॉकलेट में, कॉफ़ी में, बहुत सारे जैसे हैं टोमेटो सॉस में, टोमेटो में, ये सब में, नट्स में जो बड़ा वाला बादाम होता है, बादाम गिरी जिसको कहते हैं, आलमंड, उसमें भी ये सब कैल्शियम ऑक्सलेट पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सब देख लीजिएगा। दूसरा होता है, अगर दूसरा स्टोन बनता है, बात करते हैं हम लोग दूसरे स्टोन किस, इससे भी स्टोन बनता है, तो वो होता है uric acid, uric acid crystal, crystal, ये भी कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल, इससे भी स्टोन जो होता है ये क्रिस्टल या स्टोन कह लीजिए, यूरिक एसिड स्टोन या कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन कह लीजिए, पथरी। तो ये 9% के लगभग होता है। कितना होता है ये? 9% के लगभग होता है यूरिक एसिड वाला। और ये जो आदमी ज़्यादा प्रोटीन लेता है, प्रोटीन ज़्यादा, प्रोटीन वाला पदार्थ जो ज़्यादा आदमी लेता है, जिसमें ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती हो, जैसे अंडा, अंडा का अंदर वाला जर्दी, अंडा, रेड मीट, लाल मीट, चिकन, पल्सेज, दाल, चना का दाल बहुत ज़्यादा लेते हो आप, बहुत ज़्यादा मिल्क आप बहुत ज़्यादा लेते हो, मिल्क प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा, इसमें प्रोटीन पाया जाता हो, तो वो सब आपको स्टोन कर सकते हैं, ठीक है। ये बचाव करना, क्योंकि उसमें यूरिक एसिड स्टोन बनने की चांस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तीसरा जो है, तीसरा जो है वो हो है स्टरवाइट, स्टरवाइट स्टोन। ये स्टरवाइट स्टोन जो होता है वो मैग्नीशियम एंड अमोनियम फॉस्फेट्स का बना हुआ रहता है। Magnesium, magnesium and ammonium phosphate, phosphates का बना रहता है, इससे भी स्टोन होता है। और ये लगभग कितना परसेंट बनाता है? ये लगभग 10% ये जो स्टरवाइट हो। और ये क्या करता है, आगे यहाँ हम लिख देते हैं, आगे करता क्या है ये, ये इन्फेक्शन वाले में ज़्यादातर पाया जाएगा, इन्फेक्शन वाले में। जैसे अगर कोई बैक्टीरिया है, किडनी में यूटीआई हो गया है, मान लीजिए यूटीआई हो गया है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इसी में कोई इन्फेक्शन हो गया स्यूडोमोनास का, बैक्टीरिया का नाम है स्यूडोमोनास, क्लेबसेला, या और भी ई कोलाई, ये सब बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है। उस इन्फेक्शन में इन्फेक्शन मतलब ए, ए, नेफ, ए, ये नेफ्राइटिस हो जाएगा, इन्फ्लामेशन ऑफ किडनी, किडनी में जब इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उस समय ये स्ट्रुवाइट जो टेन परसेंट स्टोन बनाता है, अगर पूरे स्टोन की बात की जाए तो वो इन्फेक्शन को ज़्यादातर इन्फेक्शन वाले में पाया जाएगा। और लास्ट है, मेनली चार बता रहे हैं, चार प्रकार के स्टोन मेनली होते हैं, calcium oxalate, uric acid oxalate, struvite stones और चौथा है cystine, cystine stone. Cystine stone जो है वो एक परसेंट बहुत रेयर पाया जाता है और ये हेरिडेटरी, हेरिडेटरी होता है, मतलब माता पिता को अगर है तो आपको भी सिस्टीन स्टोन हो सकता है। सिस्टिनोसिस, इस बीमारी का अगर सिस्टीन स्टोन आए तो सिस्टिनोसिस हो जाता है। यानी ये जो भी हम बताए कैल्शियम ऑक्सलेट या, या आप कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स, ये सब जो कैल्शियम आप ज़्यादा खाएंगे तो क्या होगा, या आपके शरीर में कैल्शियम बहुत ज़्यादा सिक्रीशन होगा, स्रावित होने लगेगा। आगे हम बता रहे हैं क्यों, तो वो सब ऐसे फैक्टर हैं जो कि बढ़ावा दे सकते हैं। अब हम लोग फैक्टर की बात करते हैं। नॉर्मल अगर साइज की बात करें स्टोन, तो एक पिन हेड की, पिन के सिर के इतना छोटा से और एक अंडा के बराबर भी हो सकता है, जो एक नॉर्मल अंडा उतना भी हो सकता है। धीरे धीरे खसकते खसकते हो सकता है वो यूरिनरी ब्लडर में आकर के बड़ा हुआ हो, ठीक है। अगर कहीं पर इधर होगा, यहाँ पर होगा तो दर्द कम होगा, इधर होगा तो बहुत तेज होगा क्योंकि ये गुजरेगी पीछे से, और यहाँ भी होगा तो, तो बहुत कम ही होगा। लेकिन अगर माउथ पर, इसके ऑर्फिस पर, इसके रास्ते पर अगर रुक जाएगा तो, तो स्टोन होगा ही नहीं, ए, सॉरी यूरिन पास होगा ही नहीं। अब हम लोग बात करेंगे, हो गया आपका क्या चीज़ का मिला स्टोन, क्या चीज़ से मिलके बना रहता है। अब कौन से ऐसे फैक्टर हैं, फैक्टर हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं, factors responsible for, responsible responsible for calculi या स्टोन फॉर्मेशन। कौन से ऐसे कारक हैं जिसके कारण से हमारे शरीर में स्टोन बनते हैं? तो क्रिस्टल बनने के कारण हमारे शरीर में स्टोन बनते हैं, ये तो एक लाइन का जवाब है। अब वो मेटाबॉलिक होता है, तो सबसे पहला अगर हम लोग हाई लेवल में नहीं बात करके लो लेवल में बात करें, जो आदमी फ्लूइड इंटेक क्या है, लो करता है, जो आदमी पानी कम पीता है, कम पीता है उसमें स्टोन बनने का चांस ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि जो उसकी यूरिन है, जो यूरिन है, मान लीजिए ये यूरिन है, ये क्या है, अभी क्या है, डाइल्यूटेड है, मतलब नॉर्मल एक सेचुरेटेड फॉर्म में रहती है, ठीक है। और जो क्रिस्टल्स होते हैं इसमें अघुलनशील होते हैं, लेकिन होता क्या है, जैसे आप पानी कम पिएंगे ये क्या हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। जब गाढ़ा हो जाएगा तो जो इसके क्रिस्टल्स होते हैं वो यूरिन के द्वारा बाहर निकलना होता, ये क्या होंगे, इस किडनी में कहीं पर जमा होने लगेंगे। और जब जमा होने लगेंगे तो क्या होगा, वही स्टोन बन जाएगा, डिपॉजिट होने लगेगा। तो फ्लूइड इंटेक जो आदमी लो करता है उसमें ये एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, हाई लो, यहाँ पर आप कर सकते लो इंटेक, लो इंटेक चाहे low fluid intake, high intake salt. जो आदमी नमक ज़्यादा खाते हों, जो आदमी नमक ज़्यादा खाते हों तो नमक जब बढ़ता है, जब आदमी नमक ज़्यादा खाता है तो उसको कम करने के लिए कैल्शियम बहुत ज़्यादा सिक्रेट होता है, और कैल्शियम और इधर से आप खाए ऑक्जेलेट, जब कैल्शियम और ऑक्जेलेट मिलेगा तो स्टोन बना देगा, ठीक है। कैल्शियम आपके शरीर में ऑलरेडी है, बोन में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तीसरा, तो नमक कम खाना चाहिए, ठीक है। नमकीन, नमक की चीज़ें, जो भी चाट फुचका, जो भी आप गोलगप्पा जो भी आप खाते हैं, चीज़ आप जो भी खाते हो, नॉनवेज चाहे जो भी खाते हो, नमक कम खाएं। तीसरा, <clears throat> हाई इंटेक प्रोटीन प्रोडक्ट, जो आदमी प्रोटीन प्रोडक्ट ज़्यादा खाते हों, जैसे एग हुआ, रेड मीट जो हम बता ही रहे, ये सब आपको क्या करता है, स्टोन बनाने का चांस ज़्यादा रहता है, ठीक है। उसके बाद ओबेसिटी, मोटापा, जिस आदमी के ओबेसिटी होता है, जो आदमी मोटा बहुत ज़्यादा रहता है उसमें स्टोन बनने का चांस ज़्यादा रहता है, क्योंकि फैट जो होता है वो ऑलरेडी एडिपोज टिश्यू के स्किन के नीचे जमा रहता है, और उसमें कौन सा ज़्यादा होने का चांस, कोलेस्ट्रॉल बताए थे, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल बनने का चांस ज़्यादा रहता है और उससे स्टोन बनने का चांस रहता है, ठीक है। तो मोटापा भी एक कारण है जो कि स्टोन। उसके बाद शुगर, शुगर बहुत ज़्यादा जो आदमी लेते हैं डायबिटीज़ वाले पेशेंट, उनमें स्टोन बनने की चांस ज़्यादा रहती है, ठीक है। उसके बाद है एक बीमारी का नाम है, बता देते हैं, हाइपर पारा Hyper parathyroidism, hyper means ज़्यादा, पाराथायराइड मीन्स ग्लैंड होती है गला के पास में, पाराथायराइड थायराइड ग्लैंड के पीछे पारा मतलब एडम सेपल जो वॉइस जिसे हम लोग आवाज़ निकली लेरिंग्स से, उसी के पीछे पाराथायराइड की ग्लैंड होती है और उससे हार्मोन निकलता है पाराथायराइड हार्मोन, जो कि कैल्शियम के, जो हमारे शरीर में कितना कैल्शियम निकलना है कितना नहीं निकलना है उसको ये कंट्रोल करता है। तो हाइपर मीन्स क्या होता है, ज़्यादा, जैसे हाइपर टेंशन, हाइपर बीपी बढ़ने को क्या कहते हैं, हाइपर टेंशन कहते हैं, तो ज़्यादा। और पाराथायराइडिज्म मतलब पैराथायराइड हार्मोन का ज़्यादा सिक्रीशन होने लगता है, और जब ज़्यादा सिक्रीशन होगा तो क्या हो जाएगा, कैल्शियम जो है वो ज़्यादा रिलीज करेगा, और जब ज़्यादा रिलीज करेगा तो क्या बन जाएगा, कैल्शियम ऑक्सलेट हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा बनने लगेगा, और कहीं पर किडनी में, यूरेटर में या कहीं पर भी वो डिपॉजिट होने लगा धीरे धीरे और वो स्टोन बना देगा, ठीक है। तो हाइपर पैराथायरॉयडिज्म। और एक और बीमारी का नाम है, एक और बीमारी का नाम है, इसको हम हटा देते हैं, एक और बीमारी है जिसको हम लोग कहते हैं, छठा है, ये पांचवा था, छठा हाइपर विटामिनो विटामिनोसिस डी। विटामिन डी अगर ज़्यादा आप लेते हैं तो भी क्या होता है, कैल्शियम चेन टूटती है, कि मतलब कैल्शियम ज़्यादा सिक्रीट होता है तो कैल्शियम ऑक्सलेट या कैल्शियम फॉस्फेट या कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स, ये जो क्रिस्टल्स हैं वो बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं और स्टोन बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं। ये सब कारण है, ये इसके वजह से, ये सब कारण है, उसके वजह से जेनेटिक्स, आप जेनेटिक्स, आपकी डाइट, जेनेटिक्स मतलब पैतृक माता पिता का अगर है तो आपको भी स्टोन बनने के चांस ज़्यादा रहता है। डाइट, आपका खान पान कैसा है, आप बहुत ज़्यादा ऑयली सामान खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा फैट का सामान खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रोटीन इंटेक कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टमाटर आप खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पालक खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा बादाम का छिलका आपके शरीर में जा रहा है, बड़ा वाला बादाम का, आलमंड जिसको कहते हैं, ये सबसे स्टोन बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि और पानी आप कम पी रहे हैं तो स्टोन बनेगा बनेगा, इससे बचाव रखना है, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे मेडिसिन हैं जिससे ऑक्सलेट बनते हों, वो भी कारक है। डाइजेस्टिव डिजीज है, अगर आपके कोई आ, मतलब लीवर में प्रॉब्लम है या फिर स्टमक में कोई प्रॉब्लम है, जैसे एच सी एल जो होता है कैल्शियम ऑक्सलेट को घोल देता है, वाटर में घुलता नहीं है, तो एच सी एल आपके पेट से स्टमक से निकलता है, सिक्रीट होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हाईली कंसंट्रेटेड रहता है, लगभग थ्री पॉइंट टू एसिडिक होता है, हाईली एसिडिक होता है, हाईली मतलब गाढ़ा रहता है बहुत ज़्यादा, और जो भी बैक्टीरिया हमारे शरीर में है तो उसको मार देता है। तो ये अगर हमारे शरीर में पेट का प्रॉब्लम हो या लीवर का प्रॉब्लम हो तो उसमें भी स्टोन बनने के चांस रहते हैं, ठीक है। <clears throat> ये चीज़ें हो गई।
अगर यूरिन में कोई इन्फेक्शन हो जाए उस समय भी स्टोन बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं। फॉर्मेशन ऑफ Calculi एक वर्ड है, ये तो आपको समझ में आ गया कौन कौन से कारक हैं, यानी इसको अवॉइड करना है। कैसे ये स्टोन बनता है, Calculi जो है ये स्टोन है, ये कैसे बनता है भाई हमारे शरीर में, हमारे शरीर में कैसे बन जा, बन गया ये stone? Formation, formation of Calculi या स्टोन, Calculi का लीजिए, स्टोन का लीजिए। ये स्टोन कैसे हमारे शरीर में बना, तो देखिए यहां पर कोई इसका जो सेल है उसको क्या कहते हैं, नेफ्रॉन कहते हैं किडनी के। यहां पर कोई सेल हुआ और वो सेल क्या हुआ, ये एक सेल था, मान लीजिए एक सेल था, नेफ्रॉन है। अब ये क्या हुआ, इस पे ऊपर से रेडिकल्स कहते हैं, उसका दबाव होने लगा, तो उसको हम लोग कहते हैं ऑक्सीडेटिव, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। जैसे अगर सेब है ना, सेब को एक दिन रख दीजिए, दो दिन रख दीजिए, दस दिन बाद देखिए वो सिकुड़ जाएगा। किशमिश है, फूला है, अंगूर है, कुछ दिन सॉरी के अंगूर है, कुछ दिन बाद छोड़ दिएगा वो सिकुड़ जाएगा। जब वो सिकुड़ेगा तो उसके ऊपर से क्या है, ऑक्सीडेटिव का प्रेशर है, और वो क्या हो गया, अंदर की मटेरियल क्या हो गई, जो भी है वो रिड्यूज हो गई, अंदर की चीज़ क्या हो गई, बाहर रिड्यूज हो गई, चली गई, और वो क्या हो जाएगा, सिकुड़ जाएगा। आप ही को खाना नहीं मिलेगा तो क्या हो जाएगा, ऐसा ना हो जीवो एकदम सिकुड़ना जीवो। तो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के वजह से जो इस सेल पे प्रेशर बनता है, और ये सेल क्या होती है, ये क्या है, सेल की मेम्ब्रेन है। जब सेल की मेम्ब्रेन, यहाँ की हम बात कर रहे हैं, ये डैमेज हो जाती है, तो डैमेज हो जाती है यानी कि टूट जाती है, रैप्चर हो जाती है, फट जाती है। जब फटेंगी तो ये जो न्यूक्लियस, इस पर भी प्रेशर बनेगा। ये न्यूक्लियस क्या होता है, छोटे छोटे न्यूक्लियाई में बढ़ जाता है, इसी में छितर जाए, अपना बस छितर गई, फट गई, और स्कैटर्ड हो जाता है, फैल जाता है। और जब फैल जाएगा तो यहाँ की हम बात कर रहे हैं, इसी एक एक के ऊपर, और आप बहुत ज़्यादा क्या पानी कम पी रहे हैं, कैल्शियम ऑक्सलेट आपका शरीर में जा रहा है, बहुत ज़्यादा प्रोटीन आप खा रहे हैं, फैट आप बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, तो क्या होगा आपके इसकी के ऊपर ये जो क्रिस्टल्स है, जो भी हो, कैल्शियम ऑक्सलेट्स, यूरिक एसिड, सिस्टीन, जो भी, ये क्या होगा, धीरे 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 इसी छोटे छोटे न्यूक्लियाई पर आकर के चिपकने लगते हैं, और इसी से हमारा एक स्टोन, एक एक करके कई स्टोन, एक एक बहुत हो सकता है एक ही स्टोन बहुत बड़ा हो जाए, या एक स्टोन छोटा छोटा हो जाए, छोटा छोटा कई हो जाए, या दो हो जाए, तीन हो जाए। तो अगर एक हो जाए तो यूनिक है, दो हो जाए तो बहुत, एक से ज़्यादा तो मल्टीपल स्टोन है, एक ही है उसकी साइज बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाए, अंडा के आकार का हो जाए, तो वो सब हो, तो इसी तरह ये स्टोन बनता है, ठीक है, इसी तरह ये स्टोन बनता है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के वजह से, न्यूक्लियस का से उसकी जो सेल, और ये ही जब डैमेज हो जाएगा, डैमेज बहुत सारा यहाँ स्टोन बन गया, वहीं पर डिपॉजिट हो गया, आके चिपक गया और फिर स्टोन का निर्माण कर देगा। धीरे धीरे ये खिसकेगा, ये किडनी है, अरे किडनी यही है ना है यार, ये किडनी है, ठीक है, ये किडनी है। तो यहाँ पर, यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर है स्टोन बनने लगा, स्टोन बनने लगा तब तो ठीक है। बॉडी क्या करती है, कोई भी चीज़ को बाहर धकेलना धकेलने की कोशिश करती है, ठीक है, सॉरी सॉरी एक मिनट, सॉरी, बाहर निकलने के दो ये स्टोन अब क्या होगा, अगर इस वाले एरिया में ज़्यादातर यहीं पर पाया जाता है तो पेल्विस रीजन इसको कहते हैं, पेल्विस रीजन ये वाला, और यहाँ पर ये दो पिरामिड्स, इसी में स्टोन सॉरी यूरिन बनता है। यहाँ काइलिक्स, यहाँ minor calyx, major calyx, major calyx वाले एरिया में अगर है तो ठीक है, इसमें घसक करके यूरेटर में आ जाएगा, यूरेटर से यूरिनरी ब्लेडर में आ जाएगा, यूरेटर अगर कहीं छोटा छोटा है तब तो पानी आप खूब पी रहे हैं तो बह करके एकदम धारा प्रवाह में निकल जाएगा। अगर पानी आप कम पी रहे हैं तो अगर डिपेंड करता है उसकी साइज भी क्या है, अगर बड़ी हो जाएगी तब तो बाबू इसकी साइज मान लीजिए इतनी बड़ी, स्टोन की साइज इतनी बड़ी, ये पार कर पाएगा क्या, इसको पार कर पाएगा क्या स्टोन? नहीं कर पाएगा, तो फिर तो आपको ट्रीटमेंट कराना ही पड़ेगा, ऐसे पानी से ये नहीं निकलेगा। नॉर्मली तीन से पाँच एम एम का जो स्टोन होता है वो निकल जाता है जनरली, ठीक है। तो ये एक फॉर्मेशन ऑफ Calculi का हम बता दिए एक ऐसे मोटा मोटी, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं सिम्टम की, कि क्या सिम्टम है, कौन से ऐसे लक्षण हैं symptom of kidney stone, calculi, renal stone, renal calculi, urinary calculi, nephrolithiasis या Urolithiasis, क्या है उसका, क्या कारण है भाई, सॉरी क्या लक्षण है, कैसे हम पहचानेंगे। तो डरना नहीं है, बहुत सारा रीजन है। सबसे पहला, पीठ में, पीठ के पीछे के तरफ रिब्स जो पसली होती है पीछे में भी रहती है, उसके नीचे में बहुत तेज दर्द होगा, बार बार दर्द होगा, और ए, मतलब बार बार हो या फ्रिक्वेंटली बहुत तेज होगा। अगर किडनी में है तो हल्का दर्द होगा, ठीक है, अगर उसकी साइज छोटी है स्टोन की। अगर यूरेटर में आ गया तो वो दर्द नीचे की तरफ जाएगा, यूरेटर में आ गया क्योंकि यूरेटर किडनी से अब नीचे जा रहा है, यानी कि स्टोन अब नीचे आ रहा है, तो दर्द भी नीचे की तरफ होगा। और यहाँ पर क्या होता है, यहीं पर पैर होता है, यहाँ जांग, ये थाई होती है, तो थाई यहीं से अटैच होती है, तो ये वाले ग्रोइन वाले रीजन में, ग्रोइन वाले माने पेल्विक वाले रीजन में नीचे की तरफ आपको दर्द महसूस होगा, हो सकता है ऊपर भी जा सकता है दर्द, लेकिन ज़्यादातर नीचे भी बहुत तेज दर्द होगा, साइड में होगा, यहाँ होगा। तो पहला उसका रीजन है back pain, back pain, back pain या लेटरल साइड में pain, lateral pain in back side, back side पीछे की तरफ तेज दर्द होगा। दूसरा नजिया हो सकता है, वोमिटिंग, जी में नजिया मीन्स जी में चलना, वोमिटिंग मीन्स उल्टी होना, वोमिटिंग हो सकता है। चौथा, तीसरा, ये नजिया और वोमिटिंग जो है वो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हुआ, यानी कि आपको स्टमक में भी माने डाइजेस्टिव सिस्टम में भी प्रॉब्लम चला जाएगा इसकी वजह से। बार बार स्टोन यहाँ पर आएगा या यहाँ पर आएगा तभी, अगर किडनी में है तो ठीक ठाक रहेगा, कोई ज़्यादा लक्षण मालूम नहीं होगा। जब बड़ा हो जाएगा तब क्या होगा, उसको डैमेज करना शुरू कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर है यूरेटर में जब आएगा तब नजिया और वोमिटिंग ज़्यादा चांस होते हैं, ठीक है। उसके बाद फीवर आएगा, जो फीवर आएगा वो बहुत तेज ठंड के साथ आता है, ठीक है, चिल्स बहुत तेज ठंड के साथ आएगा। उसके बाद आपको डिजीनेस, थकावट महसूस होगा, थकावट, सर में दर्द रहेगा बार बार, ये सब वीकनेस, कमजोरी महसूस होगी। यूरिन में आपका यूरिन का कलर अगर बात करें, यूरिन की कलर की बात करें तो यूरिन रेड हो सकता है पेशाब आपका, या ब्राउन कलर का, भूरा कलर का हो सकता है, या हल्का पिंक कलर का या पिंक कलर का आपका पेशाब हो सकता है, ठीक है। तो ये सब पेरू में भी दर्द हो सकता है। यूरिन जो, उसके बाद और सिम्टम है, और सिम्टम बता दे रहे हैं। पांचवा सिम्टम है आपको difficulty in urination, difficulty in urination, urination लिखा रहता है ना, शौचालय, यूरिनेशन में पेशाब करने में, मूत्र विसर्जन करने में, पेशाब करने में डिफिकल्टी होगी, दर्द होगा बहुत तेज। उसके बाद छठा है बर्निंग इन यूरिनेशन, यूरिनेशन जब आप पेशाब कीजिएगा तो बहुत तेज जलन हो सकता है। सातवां हो सकता है आपका बहुत तेज जलन होगा। सातवां आपका होगा ब्लॉकेज हो सकता है, अगर स्टोन आपका कहीं यहाँ पर आकर के रुक गया एकदम और दोनों में बन गया, या यहीं पर हो जाती, एक से तो बनेगा, अगर यहाँ पर एकदम हो जाए तो उससे भी हो जाए। या फिर प्रोस्टेट ग्लैंड होती है, जैसे ये इसको हम उठा करके यहाँ ला रहे हैं, ये यूरिनरी ब्लेडर होती है, ये यूरिनरी ब्लेडर होती है, ये आपका लिंग है, पेनिस है, यूरिनरी ब्लेडर, और यहीं पर क्या होती है, प्रोस्टेट ग्लैंड। मेल की बात कर रहे हैं, फीमेल में नहीं, फीमेल में प्रोस्टेट ग्लैंड नहीं होती। ये क्या करता है, इसको दाबने लगता है, माने प्रेशर देने लगता है, और यहीं से यूरेथ्रा पेशाब की रास्ता निकला रहता है लिंग से, तो जब ये दबेगा तो ये रास्ता बंद होगा कि नहीं, बिल्कुल बंद होगा। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो आलमंड शेप की होती है, बादाम के आकार का, लेकिन जब ये बड़ा हो जाता है, खास करके जो 50 साल के उम्र के, 50-55 वाले उम्र के जो मेल होते हैं, उसमें प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ता है और वो सेक्सुअल हार्मोन में एक है और वो हेल्प करता है। तो ये जब जो इसको प्रेशर करेगा तो क्या यूरिन ऊपर जाएगा, क्या यूरिन सॉरी बाहर जाएगा, नहीं जाएगा। जब यूरिन नहीं जाएगा तो ये रिटर्न जाने लगेगा और वही रिटर्न जाएगा तो एक बीमारी हो जाएगी, उसको हम लोग कहते हैं हाइड्रो, अल्ट्रासाउंड में बड़ी लिखता है हाइड्रोनेफ्रोसिस, अल्ट्रासाउंड में नॉर्मली लिख देगा। हाइड्रो मीन्स पानी, यानी कि किसकी बात कर रहा है, यूरिन की। Nephro means kidney, cyst means inflammation of, यानी कि किडनी के स्टोन के वजह से या ब्लॉकेज के वजह से, यूरेटर के ब्लॉकेज से, या वो यूरेथ्रा में हो, यूरिनरी ब्लेडर में, यूरेटर में हो, या यहाँ पर हो, यहाँ वाले रीजन में, किडनी वाले पेल्विस वाले रीजन में, हाइलस इसको कहते हैं, यहाँ पर ब्लॉकेज हो जाए स्टोन की वजह से या सिस्ट की वजह से या इसके वजह से कहीं पर हो, तो वो यूरिन क्या होने लगे, ऊपर जाने लगे, यानी हाइड्रो ऊपर जाने लगेगा, हाइड्रोनेफ्रोसिस या nephritis, inflammation of kidney, enlargement of kidney, kidney की साइज क्या होने लगेगी, बड़ी होने लगेंगी, तो ये ब्लॉकेज हो जाएगा। अगर ब्लॉकेज हो जाता है स्टोन की वजह से, वो भी एक कारण है, सॉरी सिम्टम में ये सब चीज़ें थी, बर्निंग इन यूरिन, ये सब चीज़, ठीक ठीक है। और बस यही था। अब डायग्नोसिस की बात करते हैं, कौन सा जांच हम लोग कराएं, कौन सा जांच हम लोग कराएं कि हम लोग को किडनी के बारे में पता चल जाए, किडनी स्टोन के बारे में। तो डायग्नोसिस की अगर हम लोग बात करते हैं, उपचार की, कौन सा जांच पड़ताल भाई किया जाए। अब तो हो गई तो क्या कल जाओ, यही तो रहे दवा पैसा बचाओ जाओ ना भाई, जांच कराएं तो पहले जा डॉक्टर साहब के पास, तो जाइएगा तो ब्लड का जांच लिख देंगे, K F T, kidney function test, haemoglobin भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर ब्लड की जांच कर रहे हैं तो किडनी फंक्शन टेस्ट में मेनली उनका फोकस कहाँ रहेगा, किस जांच पर, ब्लड यूरिया पर, ब्लड यूरिया पर, जो कि जीरो से चालीस एम जी पर डेसीलीटर होता है लगभग लगभग। इससे अगर साठ सत्तर आए तो बाबू स्टोन है, यानी कि स्टोन की वजह से यूरिन पास जल्दी नहीं हो रहा, नहीं हो रहा तो किडनी पर असर हो रहा है, किडनी के असर बनता है लो कि ये लीवर में है, लेकिन यूरिन यूरिया के द्वारा, यूरिन के द्वारा ये निकाला जाता है किडनी के द्वारा, ठीक है। तो ये ब्लड यूरिया किडनी का जांच है, लेकिन बनता है लीवर में। उसके बाद क्रिएटिनाइन का, क्रिएटिनाइन क्या है भाई, क्रिएटिनाइन बढ़ा हुआ जीरो पॉइंट टू से वन मिलीग्राम पर डेसीलीटर से अगर बढ़ गया, ये टू ग्राम है, तो उसमें भी किडनी में प्रॉब्लम आ रहा है, तो उनका फोकस रहेगा। उसके बाद खून की कमी तो नहीं हो रही उसकी वजह से। <coughs> और यूरिन में जांच लिख देंगे, यूरिन से कौन सा जांच डॉक्टर साहब लिखेंगे, पेशाब से वो लिख देंगे, आ, आपको यूरिन रूटीन लिख देंगे। यूरिन रूटीन, यूरिन रूटीन में उनका मेन फोकस रहेगा आरबीसी पे, क्योंकि स्टोन वाले रीजन में, किडनी वाले पर में आरबीसी आने लगती है यूरिन में, नॉर्मल यूरिन में RBC, red blood cell, erythrocytes नहीं आती है। उसके बाद पस सेल, कोई इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है, पस सेल कब आएगी, जब कोई इन्फेक्शन हो जाता है। जीरो से वन अगर है नॉर्मल है, अगर पाँच से ज़्यादा हो रहा है पस सेल के आगे या डब्ल्यूबीसी के आगे पाँच पर एच पी एफ बता रहा है सेल्स ज़्यादा तो वो भी इन्फेक्शन है, तो यूरिन से उनका मेन फोकस रहेगा। उसके बाद कैल्शियम ऑक्सलेट केमिकल जांच करते हैं हम लोग, कैल्शियम ऑक्सलेट जांच होता है, ये एसिडिक यूरिन में पाया जाता है। कैल्शियम फॉस्फेट्स तो नहीं पाया जा रहा, ये सब हम लोग जांच करके देखते हैं। फिर माइक्रोस्कोपी जब करेंगे तो ये क्रिस्टल भी बहुत सारे क्रिस्टल पाए जाने लगेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि कैल्शियम ऑक्सलेट पाए तो आपको स्टोन ही हो, अगर आप पालक खाए हों, आप टमाटर खाए हों तो भी उससे स्टोन हो सकते हैं, सॉरी कैल्शियम ऑक्सलेट पाए जाते हैं। लेकिन बार बार आपके यूरिन में ये आ रहा है और ये आप नहीं भी खा रहे हैं, यानी कि आपका जो पारा थायराइड हार्मोन है वो ज़्यादा कैल्शियम को रिलीज करा रहा है और आप थोड़ा सा भी प्रोटीन या ऑक्सलेट जा रहा है आपके शरीर में तो कैल्शियम ऑक्सलेट बन जा रहा है और जाकर डिपॉजिट होने लगा। ऑलरेडी पहले से वो स्टोन बना रहा था और जाकर डिपॉजिट हो जाएगा तो वो और ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है। तो ये ब्लड से केएफटी और यूरिन से यूरिन रूटीन और यूरिन कल्चर भी लिख सकते हैं, जो 48 घंटा बाद रिपोर्ट देख लेंगे कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। उसके बाद दूसरा ब्लड से तो एक हो गया अल्ट्रासाउंड यूएसजी लिख देंगे, अल्ट्रासोनोग्राफी लिख देंगे। तीसरा अल्ट्रासोनोग्राफी में ज़्यादातर केयूबी लिख देते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी और KUB, kidney ureter bladder, kidney ureter और ब्लेडर की लिख देंगे, या लोअर एब्डोमेन लिख देंगे, क्योंकि एब्डोमेन का दो पार्ट होता है, अपर लोअर एब्डोमेन और लोअर, अपर और लोअर, तो लोअर उसका भी लिख देंगे। उसके बाद एमआरआई लिख देते हैं, magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging, चलिए इसका फुल फॉर्म लिख देते हैं, magnetic reso N A N C E imaging, I M A G I N G imaging. उसके बाद लिख देंगे एक और लिख देंगे जांच, स्कैन का ही ये जांच है, तो ब्लड और यूरिन से हो गया। उसके बाद लिख देंगे आपका एक यूरिन से भी लिखे दो, ये हुआ तीन, ये हुआ चार और ये हुआ क्या पाँच। सीटी स्कैन, सीटी स्कैन मतलब कंप्यूटेड टोमोग्राफी, कंप्यूटेड टोमोग्राफी, ये भी सीटी स्कैन का कि भाई सीटी स्कैन करके दिखाइए कि आपके किडनी के स्टोन का पोजीशन कहाँ या स्टोन है कि नहीं है, या ऐसे ही दर्द हो रहा है, झूठों का नखड़ा फैले ले बड़ो, ठीक है। तो ये सब है डायग्नोसिस, उससे आप जान सकते हैं कि क्या क्या है। अब बात कर, एक्सरे भी होता था, अब एक्सरे बंद हो गया, एक्सरे भी आप करा सकते हैं। अब आप बात कर सकते हैं कि इसके डायग्नोसिस की जांच के बारे में बात हो गया। अब ट्रीटमेंट, तो ट्रीटमेंट हम तो स्पेशलिस्ट नहीं है, लेकिन एक मोटा मोटी आपको एक स्कोप बता देते हैं, एक आइडिया बता देते हैं। ट्रीटमेंट अगर Kidney stone का है तो आप मान लीजिए नहीं जानते हैं तो जान लीजिए थोड़ा बहुत, हमको जो जानकारी है, हम स्पेशलिस्ट इसके नहीं, हम नहीं बता पाएंगे, जो हमको बताया जाता है। एक तो आप सर्जरी करा सकते हैं, सर्जरी में पेट पूरा फाड़ना नहीं है, ओपन करके नहीं करना है। अब तो ओपन बंद ही लगभग ना के बराबर लोग करना। अगर एक ओपन होगा और एक होगा स्कोपी से, स्कोपी लोग अपनी भाषा में कहते हैं कि दूरबीन से भइला हमारा ऑपरेशन, दूरबीन से, ठीक है। तो ये जो स्कोपी होता है, स्कोपी में आपको आ, एक तो देखिए पहले बात बता देते हैं, ट्रीटमेंट में सबसे पहली बात पानी खूब पीजिए। अगर छोटा स्टोन है किडनी यूरेटर वाले, माने सॉरी यूरिनरी ट्रैक्ट वाले रूट में, किडनी में कहीं है यूरेटर में अगर छोटा स्टोन है तो वो बाहर निकल जाएगा। लेकिन अगर पोजीशन उसकी बड़ी है, सॉरी उसकी साइज बड़ी है और पोजीशन एकदम आ करके यहीं पर चिपका हुआ है, कहीं पर एडहेयर ज़्यादा हो गया है, तो फिर वो निकलेगा नहीं, आपको सर्जरी में जाना ही पड़ेगा, स्कोपी में जाना ही पड़ेगा। ओपन करके कराइए, चाहे आप लेप्रोस्कोपी से कराइए या लिथो सर्जरी से कराइए, जैसे कराइए। तो शुरू में हम लोग सॉरी जो भी डॉक्टर साहब लोग वो हाई इंटेक फ्लूइड करते हैं। फिर नींबू अगर सुबह में खाली पेट नींबू का गर्म पानी में हल्का खूब पीजिए, डेली पीजिए, सुबह शाम पीजिए, सुसुम पानी में हल्का गुनगुना पानी में, उससे भी स्टोन निकलने के चांस ज़्यादा रहेगी। बाकायदे साइज पे डिपेंड करता है, साइज बड़ी होगी तो जल्दी वो घुलेगा नहीं, डिपो उसको डिकम्पोज नहीं कर पाएगा, तोड़ नहीं पाएगा। उसके बाद कुर्थी की दाल खाइए, ये सब है बहुत सारा रीजन। फिर दर्द की दवा दी जाती है, इनको कोई इन्फेक्शन ना हो, N S A I D जैसे आइबुप्रोफेन ये सब दिया जाता है, हम उसको सजेस्ट नहीं करते हैं, वो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ले लीजिएगा, ठीक है। नारकोटिक्स मेडिसिन, दर्द की दवा दी जाती है, जैसे आपका डाइलोना है, नारकोटिक्स जो ब्रेन को शंट कर देता है कि दर्द का अनुभव ना हो। उसका मेडिकल प्रोसीजर में अगर प्रोसीजर की बात करें, ऑपरेशन की बात करें तो उसमें एक्स्ट्रा एक वर्ड है, उसको हम देख करके बता दे रहे हैं। एक्स्ट्रा एक टेक्निक है, extra corporeal shock wave therapy, ये एक थेरेपी है जिसको शॉर्ट में ई एस डब्ल्यू टी भी लिख देंगे डॉक्टर साहब, लिख देंगे Nephrolithiasis या किडनी स्टोन, और लिख देंगे ये टेक्निक से आपका होगा। ये होता क्या है, लेटा दिया जाता है पेशेंट को और साउंड वेव से, अल्ट्रासाउंड की वेव से उसको उस किडनी के स्टोन पर ऐसे वेव आएगी, यहाँ मान लीजिए यहाँ स्टोन है और ये तरंग दैर्घ्य आएगी और इसको तोड़ करके नीचे में भी एक रहेगा इसको एब्जॉर्ब करने वाला, और पार करते हुए इसको तोड़ते हुए बार बार इस पर बीम किया जाएगा, इस पर बमबारी किया जाएगा वेव का, और वो तोड़ तोड़ के टुकड़ा टुकड़ा डिकम्पोज करके पेशाब के रास्ता से बाहर निकाल देगी। इस टेक्निक में होता है ऐसा। उसके बाद एक और टेक्निक है ureteroscopic stone removal technique, ureteroscopy स्कोपी, स्टोन रिमूवल टेक्निक, नाम से ही पता चल गया हो, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। रिमूवल मीन्स थेरेपी या टेक्निक। यूरेट्रो, यूरेट्रल यानी यूरेथ्रा के रास्ता से ऐसे यहाँ से पेनिस से या फीमेल है तो उसके यूरेथ्रा से ऐसे जाएगा और ये एक वायर डाल दिया जाएगा और उससे स्कोपी किया जाएगा, कहाँ पर स्टोन है उसको ए, क्या किया जाएगा, सक कर लिया जाएगा, सक करके बाहर कर दिया जाता है। ये यहाँ तक जा सकता है और उसके वजह से भी ये वायर यहाँ तक जा सकता है और स्टोन को बाहर निकाला जा सकता है। उसके बाद लेजर, लेजर लिथो ट्रिप्सी होता है, लेजर, लेजर दूरबीन से लिथो ट्रेप्सी, लेप्रोस्कोपी नहीं कहते कि लेप्रोस्कोपी हमका लिथो ट्रिप्सी होता है। लेजर एक दूरबीन डाल दिया जाएगा और एक और मशीन डाल दिया, हल्का सा प्रिक किया जाएगा यहाँ वाले एरिया में, और उस एरिया में जा करके स्टोन जहाँ जहाँ रहेगा उसको वहाँ से निकाल लिया जाएगा। तो यही सब था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, सबका भला कीजिए, आपका भी भला होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।